Hello good morning dear student, welcome to success career. आज की इस वीडियो में आप लोग देखने वाले हैं आईटीआई वालों के लिए यहाँ पे ट्रेड अप्रेंटिस निकल कर आ रहा है और सभी ट्रेड के यहाँ पे अप्रेंटिस निकल कर आ रहा है साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे की तरफ से। और आज देख सकते हैं आज डेट है छब्बीस अप्रैल दो हज़ार बाईस, पाँच बज के उन्नीस मिनट हो रहा है सुबह के। और आज मैं अभी ये रिसेंटली आया हुआ है south east central railway ITI apprentice के लिए, ठीक है। और ये रेलवे का अप्रेंटिस है और आपको पता है रेलवे से अप्रेंटिस करने पे इस समय कितना छूट मिल रहा है। ग्रुप डी में लेवल वन में आपको फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट नहीं देना पड़ेगा। प्लस आप रेलवे से अप्रेंटिस कर रहे हैं तो वन थर्ड मार्क इसका आपका फाइनल मेरिट लिस्ट में जब आपका गवर्नमेंट जॉब लेवल वन या ग्रुप डी में लगेगा तो उसमें आपका इसका वन थर्ड मार्क जुड़ेगा। तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्या सिलेक्शन प्रोसेस है, कब तक फॉर्म भरा जाएगा, लास्ट डेट क्या है, ये सभी हम वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। आपको नोटिफिकेशन कहाँ से मिलेगा, कैसे अप्लाई करना है, वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। ये देखिए, ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो कि ऑफिस द्वारा, जो कि department of personnel railway division south east central railway द्वारा पच्चीस अप्रैल 2022 को रिलीज किया गया है। और ये इसमें बोला गया है इंगेजमेंट एक्ट अप्रेंटिस 1961 के तहत रायपुर में 2022-23 के लिए यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है अप्रेंटिस के लिए। और इसे आप लोग को भरना कहाँ से है, तो apprenticeship India dot O R G पे से भरना है, जो कि 25 अप्रैल 2022 से स्टार्ट होगा। अब फॉर्म कब तक भरा रह जाएगा, तो 24 मई 2022 तक इस फॉर्म को भरा जाएगा, यानी कि लास्ट डेट कब तक है, 24 मई तक। ये नोटिफिकेशन आपको कहाँ से मिलेगा, चलिए वो भी मैं बता दे रहा हूँ। तो आपको कुछ भी नहीं करना है, आप फाइनली अपना ब्राउजर ओपन करिएगा, गूगल ओपन करिएगा और इसमें success career dot co dot in website पे चले जाइएगा। Success career dot co dot in की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे तो आपको यहाँ पे south east central railway apprentice recruitment दो हज़ार बाईस फॉर ग्यारह सौ सतहत्तर पोस्ट के लिए ट्रेड अप्रेंटिस निकला है। इसको आप लोग ओपन कर लीजिएगा और आपको इसी में से नीचे की तरफ जाएंगे तो ये नोटिफिकेशन आपको डाउनलोड करने को मिल जाएगा, यहाँ से अप्लाई लिंक मिल जाएगा, ठीक है। अब देखिए आपको करना क्या है, देखिए कौन कौन से पोस्ट के लिए यहाँ पे आया है, पहले वीडियो को अच्छे से समझ जाइए, उसके बाद ही आप फॉर्म को भरेंगे। अब मैं एक वीडियो अलग से प्रोवाइड कर दूंगा आपको कि फॉर्म को कैसे भरना है। देखिए ये डीआरएम रायपुर डिवीजन में जिसका इस्टेब्लिशमेंट नंबर इतना है, यही अप्रेंटिसशिप इंडिया डॉट ओ आर जी पे आप लोगों को क्या करना है, भरना होगा इस्टेब्लिशमेंट नंबर में। देखिए वेल्डर के लिए बात करें तो यहाँ वेल्डर के लिए 119 पोस्ट है, टर्नर के लिए छिहत्तर, फिटर के लिए एक सौ अंठानवे, इलेक्ट्रीशियन के लिए एक सौ चौवन, स्टेनोग्राफर इंग्लिश के लिए दस, स्टेनोग्राफर हिंदी के लिए दस, कोपा यानी कि कोपा के लिए दस ट्रेड यहाँ पे सीट है, हेल्थ एंड सैनिटरी इंस्पेक्टर के लिए सत्रह पोस्ट है, मशीनिस्ट के लिए तीस और मैकेनिक डीजल के लिए तीस, उसका रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग के लिए एक, ठीक।
उसके बाद मैकेनिक ऑटो इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए यहाँ पे 30 पोस्ट है। बात करें सिर्फ रायपुर डिवीज़न से तो रायपुर डिवीज़न से टोटल छः सौ छियानवे पोस्ट आया हुआ है। उसके बाद अलग जगह पे बात करें अगर हम लोग तो वेगन रिपेयर शॉप रायपुर में इस्टेब्लिशमेंट नंबर इतना, ये फिटर में यहाँ पे भी 140, वेल्डर के लिए 140, मशीनिस्ट के लिए 20, टर्नर के लिए 15, इलेक्ट्रीशियन के लिए 15, कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए यहाँ पे 5 और स्टेनोग्राफर इंग्लिश के लिए 2 पोस्ट आए हैं। टोटल तीन सौ सैंतीस पोस्ट आई हुई है, ठीक है। दोनों की मिलाकर बात करें तो यहाँ पे टोटल ग्यारह सौ सतहत्तर पोस्ट के आसपास वैकेंसी आई हुई है। देखिए ऊपर वाले में 600 में यहाँ पे ऐड कर दे रहा हूँ, छः सौ छियानवे ऊपर वाले में है और टोटल तीन सौ सैंतीस। अगर और उसके अलावा यहाँ पे देखिए पी डब्ल्यू डी एक सर्विसमैन के लिए अलग से है, सात छः तेरह तीन हासिल लगा एक, नौ एक दस, तीन तेरह तीन हासिल लगा एक, छः तीन नौ एक दस, ठीक है, एक हज़ार तैंतीस हो रहा है। उसके अलावा पी डब्ल्यू डी और ई एस एम के लिए यहाँ भी आया है छब्बीस और सत्रह, यहाँ पे बारह और पैंतीस आया हुआ है, ठीक है। अब देखिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपका क्या होना चाहिए, तो आपको क्लास टेंथ पास आउट होना चाहिए मिनिमम फिफ्टी परसेंट के साथ, और आपको मस्ट पास आईटीआई कोर्स, आपका जो भी ट्रेड ऊपर बताया गया उसमें आपको किसी भी इंस्टीट्यूट से, चाहे एनसीवीटी हो चाहे एससीवीटी, दोनों में से कोई भी हो तो आप ये इसको अप्लाई कर सकते हैं ना। एज लिमिट की बात करें तो एज आपका मिनिमम एज पंद्रह साल होना चाहिए, मैक्सिमम एज चौबीस साल होना चाहिए एक सात दो हज़ार बाईस को। देख लीजिए आपका डेट ऑफ बर्थ किसके किसके बीच में होना चाहिए, तो उन्नीस सौ अंठानवे से दो हज़ार सात, ठीक है, एक सात दो उन्नीस सौ तिरानवे से दो एक सात दो हज़ार सात एस टी एस टी वालों के लिए एक सात उन्नीस सौ तिरानवे से एक सात दो हज़ार सात, ओ बी सी का एक सात दो हज़ार उन्नीस सौ पंचानवे से एक सात दो हज़ार सात, ठीक है, और पी डब्ल्यू एक सर्विसमैन के लिए उन्नीस सौ अट्ठासी से दो हज़ार सात तक दिया है। अब देखिए पीरियड ऑफ ट्रेनिंग की बात करें तो आप लोगों को यहाँ पे एक साल की ट्रेनिंग दिया जाएगा रेलवे में, और इसके दौरान आपको स्टिपेंड भी दिया जाएगा जो कि अप्रेंटिसशिप एक्ट के तहत सबको प्रोवाइड किया जाता है, उतना आपको मिलेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मेरिट आपका सिलेक्शन कैसे होगा बात करें तो सिलेक्शन आप लोगों का जो क्लास टेंथ में परसेंटेज पाए, मान लीजिए क्लास टेंथ में अस्सी परसेंट पाए और आईटीआई में आपने परसेंटेज पाया नब्बे परसेंट, तो इन दोनों को ऐड करके नौ आठ सत्रह एक सौ सत्तर होगा, उसका एवरेज बटा में दो करेंगे तो आपका कितना बनेगा ये पचासी परसेंट। इसी के हिसाब से आप लोगों को मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मेडिकल एग्जामिनेशन आया होगा, नॉर्मल मेडिकल एग्जामिनेशन के बाद आपको रख लिया जाएगा अप्रेंटिस के लिए कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे, ठीक है। उसके बाद ये इंपॉर्टेंट था, देखिए लास्ट डेट आपको मैं बता दूं फॉर्म का भरने के लिए लास्ट डेट कब तक है, तो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरा जाएगा पच्चीस चार दो हज़ार बाईस से चौबीस पाँच दो हज़ार बाईस तक रात्रि बारह बजे तक, ठीक है। उसके बाद ये आपको फॉर्म कहाँ से भरना है, तो H T T P apprenticeship India dot O R G से आप लोगों को फॉर्म भरना है, ठीक है। किसी तरह की क्वेरी होगी तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। उसमें आप लोगों को क्या करना है, इस पे आप लोग देखिए apprenticeship India dot apprenticeship India dot O R G पे आप लोगों को पहले रजिस्ट्रेशन किए होंगे तो आपको दोबारा रजिस्ट्रेशन नहीं करना होगा, डायरेक्ट आप लोग इस्टेब्लिशमेंट डालकर आप लोग को अप्लाई कर देना है। कैसे करना है वो मैं अगले वीडियो में बता दूंगा। लेकिन जिन जो candidate apprenticeship India dot O R G पे अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं तो उनको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वो वीडियो जाकर देख लीजिएगा। ये वाला वीडियो है कि ITI Apprentice 2022 रजिस्ट्रेशन कैसे करें, step by step NCVT all India candidate इसको अप्लाई करेंगे apprenticeship India dot O R G पे। कैसे करना है वो मैं बता दिया हूँ इस वीडियो में। ऑलरेडी इक्यानवे हज़ार सात सौ कैंडिडेट ने ऑलरेडी इस वीडियो को देखा हुआ है, तो आप भी इस वीडियो को देखकर कैसे अप्लाई करना है वो देख लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन में आप लोग क्या कर लगेगा तो पासपोर्ट साइज कलर फोटो लगेगा, स्कैन सिग्नेचर लगेगा, ठीक है। और नेसेसरी जो डॉक्यूमेंट है आईटीआई का मार्कशीट सर्टिफिकेट और क्लास टेंथ का मार्कशीट सर्टिफिकेट, टेक्निकल एजुकेशन मतलब कि आईटीआई वाला वो लगेगा। यहाँ पे देखिए कौन से कैंडिडेट अप्लाई नहीं कर सकते, तो जो कैंडिडेट फेल होंगे वो अप्लाई नहीं कर सकते, बाकी फ्रेशर वगैरह इसको अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे किसी तरह की आप लोग का एप्लीकेशन फ़ीस नहीं लगने वाला है, एप्लीकेशन फ़ीस बिल्कुल जीरो है, तो आप लोग ज़रूर अप्लाई करिएगा। और ऑल स्टेट यानी कि पूरे स्टेट में आप कहीं से भी बिलोंग करते होंगे तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। और किसी तरह की क्वेरी होगी तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, या आपको पर्सनल सुझाव सजेशन चाहिए तो आपको इंस्टाग्राम आईडी की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। और ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल से भी मिल जाएगा, टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा इसी, तो आप वहां से भी डाउनलोड कर लीजिएगा। और किसी तरह की आप लोगों को टेक्निकल प्रॉब्लम होगी, किसी तरह की क्वेरी, तो इन नंबरों पर आप कंटेक्ट कर सकते हैं, जो कि रेलवे का कंटेक्ट नंबर है, हेल्पलाइन के लिए दिया हुआ है। In case of any query please contact this office during office hours, यानी कि वर्किंग डे में फ्राइडे मंडे से फ्राइडे दस बजे से लेकर साढ़े पाँच बजे तक आप कभी भी इसमें लैंडलाइन नंबर पे कॉल कर सकते हैं, या आप डायरेक्टली यहाँ पे अगर आपको आसपास होंगे तो डायरेक्ट ऑफिस में भी कांटेक्ट कर सकते हैं। और ये देखिए रिसेंटली अभी पच्चीस चार दो हज़ार बाईस को ये वैकेंसी आया हुआ है, तो जो भी कैंडिडेट एलिजिबल होंगे अभी रिसेंटली जिनका एग्जाम रिजल्ट आया वो लोग भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं अगर एलिजिबल हैं तो। बस देख लीजिए आपका यहाँ पे fitter, welder, machinist, turner, electrician, COPA, stenographer. उसके अलावा ऊपर देखिए तो यहाँ पे electro mechanic auto, electrical and electronics के लिए यहाँ पे वैकेंसी है। Mechanic refrigeration, air conditioner, mechanical diesel, machinist, health sanitary, COPA, stenographer, English, Hindi, electrician, fitter, turner, welder, इन सब के लिए है। अगर ये आपका ट्रेड है आईटीआई में तो आप ज़रूर अप्लाई करिए, इससे अच्छा मौका नहीं मिलने वाला, क्योंकि आप लोग देख रहे हैं कि रेलवे ने काफ़ी ज़्यादा आईटीआई वालों के लिए सुधार किया है, जिसमें आप लोगों को फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट नहीं देना पड़ेगा अगर आप रेलवे से अप्रेंटिस कर लेते हैं तो, ठीक है। और आपका वन थर्ड मार्क जो आप लोग को अप्रेंटिस में आएगा वो डायरेक्टली आपके वहाँ पे मेरिट लिस्ट जब गवर्नमेंट जॉब के लिए बनेगा वो जुड़ेगा। तो आप लोग ज़रूर अप्लाई करिएगा। डेट अभी बहुत अच्छा है, पच्चीस चार से लेकर पच्चीस पाँच दो हज़ार बाईस तक है। तो उम्मीद करता हूँ ये सारी नोटिफिकेशन आप लोगों को समझ में आ गया होगा। किसी तरह की क्वेरी होगी तो कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video guys, मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए बाय।